Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम preet tiwari है और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ब्यूटीफुल से hairstyle जो कि छोटे बालों में काफ़ी इजीली आप बना लोगे। आप मेरे बालों की लेंथ जो है यहाँ पे मिरर में आपको दिख रहा होगा एंड अभी कट किया था, कैसे कट किया है इसकी वीडियो चैनल पे अपलोड है। काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि मैम आपने कौन सा हेयर कट लिया है, तो मैंने खुद से सेल्फ हेयर कट किया था। प्लीज़ जाके चेकआउट कर लीजिए, आपको वीडियो मिल जाएगा। एंड हो सकेगा तो मैं थंबनेल एंड स्क्रीन पे डाल दूंगी, तो वहां से आप ले लीजिएगा। एंड तक वीडियो देख के चैनल पे नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो, साथ में लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरीके की न्यू न्यू वीडियो की अपडेट आप लोगों से मिस ना हो। तो ज्यादा बातें नहीं करते, स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे मिडल पार्टीशन कर रही हूँ। अगर आपको मिडल पार्टीशन नहीं करनी है तो भी आप इस तरीके से कर सकते हो। यहाँ से आपको थोड़ा सा हेयर का पार्ट लेना है और आपको इसमें रबर बैंड की जरूरत पड़ेगी इस hairstyle में। ओके, इस तरीके से। Then इनको सेंटर से इस तरीके से होल्ड करना है एंड अंदर की तरफ से हेयर को लेके जाना है और इस तरीके से टाइटली खींच देना है। अगेन दूसरा लेयर लेंगे, रबर बैंड लेंगे एंड रबर बैंड को लगा देंगे। एक लेयर और लेंगे और यहाँ पे भी रबर बैंड को लगा देंगे। सॉरी, जितना आपका पोनी का हेयर है उनको आगे की तरफ रखिए ताकि बैक वाला हेयर आएगा इसके अंदर, तो आपको hairstyle बनाने में दिक्कत होगी। अब इस तरीके से करने के बाद से इसमें भी इस तरीके से होल्ड करेंगे, फिंगर इंसर्ट करके पोनी के हेयर को पीछे की तरफ लेके जाएंगे एंड बस सिंपली खींच देंगे। सेंटर वाले पार्ट में भी इसी तरीके से करना है और पीछे की तरफ खींच के टाइट कर देना है पोनी के हेयर को। सेम इसी तरीके से दूसरे साइड भी आपको रबर बैंड लगाना है। फिंगर को इंसर्ट करेंगे, बैक साइड लेके जाएंगे एंड टाइट कर देंगे। एक लेयर और लेंगे, इस तरीके से। और ये हमारा फर्स्ट hairstyle जो है वो कंप्लीट हो गया है। इसको थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए आप इस तरीके की फ्लावर वाली you pins ले सकते हो। एंड जहाँ जहाँ पे आपने रबर बैंड लगाया है सिंपली वहाँ वहाँ पे आपको ये फ्लावर वाले क्लिप्स you pins को लगा देना है। अच्छे से देखिएगा, जहाँ पे आपका ये रबर बैंड को उल्टा था वहीं पे आपको लगाना है ये। That's it. And ये हमारा फर्स्ट hairstyle कंप्लीट हो गया है। बैक से इस तरीके का लुक आएगा, सिंपल ओपन हेयर है, छोटे बालों में काफी अच्छा लगेगा। तो आप ये ट्राई कर सकते हो फर्स्ट hairstyle के लिए। सेकंड में आपको क्या करना है, बस फ्लावर वाला जो you pin आपने लगाया है उसको रिमूव कर दीजिए एंड सारे हेयर को हाई पोनीटेल बनाएंगे। बिल्कुल हाई लेके जाएंगे, रबर बैंड लगा देंगे। रबर बैंड तो आपने लगा दिया। इसके बाद से आपको करना क्या है, आपको सिंपली एक और इसको रबर बैंड को जैसे आपने लगाया है सिंपली इसको इस तरीके से रबर बैंड को एक बार और ऐसे करेंगे एंड सारे हेयर को आगे की तरफ लेके आएंगे एंड पीछे की तरफ से इस तरीके से थोड़ा सा खींच लेंगे। ओके, अब ये जो आपके हेयर हैं इनको भी इस तरीके से पकड़ना है। इस तरीके से करके आप यहाँ पे एक you pin लगा दीजिएगा, या फिर आप चाहो तो ऐसे भी छोड़ सकते हो, बट अच्छा लुक देने के लिए लॉन्ग टाइम तक आपका hairstyle बना रहे उसके लिए आप you pin से इसको ऐसे सिक्योर कर लीजिएगा। ओके, अब जो बाकी हेयर हैं पोनी के उनको आगे की तरफ लेंगे। अच्छे से सारे हेयर को मैंने ले लिया यहाँ पे। एक रबर बैंड लेंगे, एंड पार्ट पे लगा देंगे रबर बैंड को एंड जो आपका हेयर है उसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे, इस तरीके से घुमा लेंगे। घुमाने के बाद आपको सारे हेयर को बैक साइड में लेके जाना है इस तरीके से।
और बैक साइड का जो हेयर है उसको सिंपली अंदर की तरफ इस तरीके से इंसर्ट करेंगे एंड you pin से इसको सिक्योर कर देंगे। वाह, तो इस तरीके का आपका सेकंड hairstyle हो जाएगा। हाई बन है तो आप काफ़ी कंफर्टेबल रहोगे एंड कहीं भी आना जाना हो और आपको इस टाइप का hairstyle बनाना है तो आप बना सकते हो। तो बैक से कुछ इस तरीके का दिख रहा है, फ्रंट से ऐसा दिखेगा एंड लेयर आप निकाल लीजिएगा। तो ये भी आप पार्टी वगैरह में ट्राई कर सकते हो hairstyle. तो ये सेकंड hairstyle हो गया। थर्ड में आपको क्या करना है, आपको सिंपली जो आपका ये बन है इसको इस तरीके से पकड़ना है जैसे मैं पकड़ रही हूँ, और ऐसे ऐसे खींचते जाना है। इससे क्या होगा, आपका जो hairstyle है उसमें थोड़ा मैसी लुक आ जाएगा। जो आपने फर्स्ट में ये पिन इंसर्ट किया था उसको निकाल लेंगे, थोड़ा सा हेयर इधर से लेंगे और इसको इस तरीके से, सॉरी, पिन की मदद से बन में इंसर्ट करते जाएंगे। ये मैं क्या कर रही हूँ आपको एंड में पता चलेगा। फिर इधर से थोड़ा सा हेयर लेंगे, बैक साइड में लेके जाएंगे, थोड़े थोड़े हेयर लेने हैं, बिल्कुल पतला पतला सेक्शन लेना है बालों का, और बैक में ले जाके रबर बैंड से लगाते जाना है। फिर से थोड़ा सा लेयर लेंगे और फ्रंट साइड में लेके आएंगे, फिर लगा देंगे। इसी तरीके से आपको सारे हेयर को एक मैसी सा लुक दे देना है। थोड़ा थोड़ा सा लेयर इस तरीके से पकड़ना है एंड लगाते जाना है। और ये हमारा थर्ड hairstyle बन जो है वो कंप्लीट हो गया है, थोड़ा डिफरेंट लुक के साथ एंड काफ़ी अच्छा भी लग रहा है। तो आपको कौन सा सबसे ज़्यादा अच्छा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और ट्राई ज़रूर कीजिएगा, काफ़ी इजी है तो कोई भी बना सकता है। तो ये थे आज के 3 ब्यूटीफुल hairstyle जो कि आप सिंपली मार्केटिंग के लिए थोड़ा स्टाइलिश लुक चाहते हो तो बना सकते हो, बहुत आसान है, तो कोई भी इसको ट्राई कर सकता है। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट hairstyle के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching, bye bye.